हे गाइस नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है SuperCoaching Testbook में। दोस्तों, उड़ीसा में निकली है बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली हैं और उसी के लिए निकला है teacher eligibility test, Orissa secondary जो है स्कूल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। इसका फॉर्म आखिरकार कैसे भरना है तो वो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो फॉर्म है वो 11-12 से स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कि 11 दिसंबर से स्टार्ट हो चुके हैं दोस्तों। एंड जो फॉर्म है दोस्तों वो कब तक भरे जाने, मात्र आप लोगों को अगेन 11 दिन का दिन दिया गया है, यानी कि 22 तारीख तक आप इनको भर सकते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। कैसे भरना आप लोगों को एक वेबसाइट दी है ये वाली, आप लोग यहाँ इस वेबसाइट पर जा सकते हैं, ठीक है। अगर आपको मैं वेबसाइट पे भी लेके चल के दिखाऊं तो आपको दिखाना चाहूँगा थोड़ा सा, ठीक है, वेबसाइट भी दिखाना चाहूँगा कि वेबसाइट पर आपको कैसा दिखेगा। तो चलिए मैं वेबसाइट दिखा देता हूँ एक बार। वेबसाइट ओपन हो रही है हमारे यहाँ पर, ठीक है, और थोड़ा समय लग रहा है, हाँ जी वेबसाइट ओपन हो चुकी है, ध्यान से देखिए। तो आप लोग जब वेबसाइट पर आएंगे तो आप लोगों को जो लिंक है वो बेसिकली बहुत आराम से मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है, कि एप्लीकेशन का जो लिंक है वो आप लोगों को मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पर जाकर आप देखते हैं तो यहाँ पर syllabus भी दिया गया है, एडमिट कार्ड भी दे रखे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इस वाली वेबसाइट पर आकर आप लोगों को जो फॉर्म है बेसिकली भरने हैं दोस्तों। यही लिंक है जो ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया गया है दोस्तों, ठीक है। दिस इज़ द लिंक जो ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया गया है, ठीक है। सो अगर हम लेटेस्ट अपडेट्स में जाके देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हो सेकेंडरी स्कूल का जो syllabus है वो यहाँ पर ऑलरेडी डाल दिया है। OSSTET की गाइडलाइन भी पड़ी हुई है दोस्तों एंड इंस्ट्रक्शंस भी पड़ी हुई हैं। अगर किसी को कोई पीएच कैंडिडेट है तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर डाल रखी हैं दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और आगे समझते हैं कि फिर उसके बाद क्या करना है हम लोगों को, रजिस्ट्रेशन हम लोगों को स्टार्ट कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद हम लोगों को जो इंस्ट्रक्शंस देने हैं वो उसमें हमें पहले हम लोगों ने जो एलिजिबिलिटी गाइडलाइन ये सारी की सारी चीज़ें पढ़ लेनी है दोस्तों, जहाँ पर डिटेल इंस्ट्रक्शंस में दे रखी हैं, गाइडलाइंस में दे रखी हैं। अगर आप ये लिंक ओपन करके देखेंगे तो आपको सारी गाइडलाइंस जो है बेसिकली दिख जाएंगी, ठीक है, याद रखिएगा। फिर उसके बाद आप log in into your account करेंगे, ठीक है, जहाँ पर log in into your account का एक स्क्रीन जो है वो दिखेगी, ठीक। अगर मैं बात करूँ तो log in into your account की स्क्रीन दिखेगी यहाँ पर, ठीक है। वहाँ पर आप लोगों को जाना है, ठीक। वापस से आते हैं, आ, वापस से आप लोगों को लेकर आता हूँ दोस्तों notification में, ठीक है। तो उसके बाद आप लोगों को जो log in into your account है उस पर आगे जाने के बाद click here for new registration पर आप लोगों को क्लिक करना है दोस्तों, ठीक है, समझ गए भाई, क्योंकि हम लोग नए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो हमें नए रजिस्ट्रेशन पर हम लोगों का करना है, क्लिक करना है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, बहुत बढ़िया। फिर उसके बाद में आप लोगों को अपनी ईमेल आईडी डालनी है, मोबाइल नंबर डालना है, जो भी आपको वैलिड करें उससे डालना है, ठीक है, याद रखिएगा, गलत नहीं डालना है, सही डालना है। फिर पेमेंट की फ़ीस कर देनी है, फ़ीस की पेमेंट कर देनी है, ठीक है। एंड then ये सारी चीज़ें आप लोगों की चार सेक्शंस होंगे जिसमें आपको personal information, eligibility criteria, educational qualification अपनी डालनी है, ठीक है, एंड याद रखिएगा डिक्लेरेशन डालनी है, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को क्या कर देनी है, डाल देनी है। उसके बाद में आप लोगों को उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है, फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है। उसकी आप एक प्रिंट आउट ले लेंगे, एक्नॉलेजमेंट रिसीट जो आपको मिलेगी, एंड देन आप लोगों के एडमिट कार्ड्स आ जाएंगे। तो इस तरीके से ये बेसिक प्रोसेस है, ठीक है, जहाँ से आप लोगों को जाना है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। ओके, तो ये था दोस्तों बेसिक प्रोसेस जिसमें मैंने बताया कि किस तरीके से आपको फॉर्म भरना है। Thank you so much, bye bye, take care.